Hello friends, welcome to E education channel. Friends, आज जो हम नोटिफिकेशन डिस्कस करने जा रहे हैं ये नोटिफिकेशन है हेल्थ वर्कर के लिए और इसमें जो है 9000 से ज़्यादा वैकेंसी निकली हुई है। सैलरी जो है स्टार्टिंग सैलरी 21,700 मिलेगा। इसके अलावा भी बहुत सारी चीज़ें आपको मिलेंगी, राइट। तो यहाँ पे 9212 एक बम्पर वैकेंसी है और ये वैकेंसी के लिए जो है जो भी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है वो मैं आपको बताऊंगा और उसके अलावा जो है क्या एज रिस्ट्रिक्शंस हैं, क्या टर्म एंड कंडीशन है, क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, सारा कुछ इसमें कवर होगा। और मेन है एग्जामिनेशन पैटर्न, आपका रिक्रूटमेंट प्रोसेस क्या होगा, कैसे आपका सिलेक्शन होगा, ये हम जानेंगे इसमें। और टॉपिक वाइज Syllabus दिया गया है वो मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा, वो आपके साथ मैं शेयर करने जा रहा हूँ, ठीक है। और यहाँ पे जो है इसके अलावा जो हेल्थ वर्कर के अलावा जो भी अदर कैंडिडेट हैं उनके लिए भी वैकेंसी है। ये ना सोचें कि ये सिर्फ हेल्थ वर्कर के लिए ही है, बाकी और सब हम कैसे अप्लाई करेंगे, और भी जो कैंडिडेट सोच रहे होंगे या देख रहे होंगे तो उनके लिए वीडियो के लास्ट में जो है मैं बहुत सारी सरकारी जॉब से रिलेटेड वैकेंसी दूंगा, चाहे वो बीकॉम के होल्डर हों, बीकॉम कैंडिडेट हों, या आर्ट के कैंडिडेट हों, या बीटेक वाले हों, या मेडिकल वाले हों, या ट्वेल्थ होल्डर या टेंथ होल्डर, सबके लिए बहुत सारी वैकेंसी है सरकारी जॉब से रिलेटेड। तो आके आप जो है प्लेलिस्ट में ज़रूर देखिए और मैं ये प्लेलिस्ट जो है एक अटैच करूंगा, बाकी और जाके आप प्लेलिस्ट में देखिएगा। स्क्रीन के लास्ट में एक मैं अटैच कर दूंगा, एक या दो, तो आप वहां जाके देखिएगा, अदरवाइज आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। उससे पहले मैं रिक्वेस्ट करूंगा नोटिफिकेशन डिस्कस करने से पहले कि आप ये एजुकेशन चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि सरकारी जॉब से रिलेटेड कोई भी नोटिफिकेशन हो आपको पता चलते रहे। और इससे रिलेटेड रीडिंग मटेरियल भी, जैसे कि करंट अफेयर्स हो गया, जीएस हो गया, एप्टीट्यूड, रीजनिंग, इंग्लिश, ये सारी चीज़ें जो है आपको यहाँ पे मिलेंगी। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन बटन जरूर प्रेस कर लें। तो चलिए देखते हैं आज का नोटिफिकेशन 9212 हेल्थ वर्कर के लिए वैकेंसी। तो यहाँ पे देखिए उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग लखनऊ के द्वारा ये नोटिफिकेशन रिलीज किया गया है। 15 जो है दिसंबर से फॉर्म फिलिंग स्टार्ट हो चुका है। 5 जनवरी 2022 तक आप फॉर्म फिल कर सकते हैं। कोई भी संशोधन है, कोई भी त्रुटि हुआ है, कुछ भी हुआ है, करेक्शन करना है फॉर्म को, वो 12 जनवरी तक आप कर सकते हैं। आप अब देखिए नेक्स्ट जो है यहाँ पे ऑनलाइन का हो गया। अब आप एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया देखिए इसमें क्या है। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया देखिए यहाँ पे आपका फिजिकल जो है एफिशिएंसी टेस्ट, ये सब तो बात का है, बट यहाँ पे जो है रिक्रूटमेंट प्रोसेस क्या है वो मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ। एप्लीकेशन फ़ी सभी के लिए जो है ट्वेंटी फाइव रुपीज़ है, ज़्यादा एप्लीकेशन फ़ी नहीं है। आप ये जो है क्रेडिट कार्ड डेबिट कार्ड के थ्रू एप्लीकेशन फ़ी जो है पे कर सकते हो, राइट। अब यहाँ पे और जो है आपका यहाँ पे देखिए आपका जो है एक इक्कीस हज़ार सात सौ से लेकर sixty nine thousand one hundred तक सैलरी स्ट्रक्चर है। बाकी अदर अलाउंसेस भी आपको मिलेंगे। अट्ठारह से चालीस एज दिया गया है। जनरल के लिए चार हज़ार आठ सौ पैंसठ वैकेंसी है। एस सी के लिए तेरह सौ छियासी, एस टी के लिए जो है चार सौ बीस और सोलह सौ साठ जो है अत्यंत पिछड़ा वर्ग के लिए, और जो इकोनॉमिक सेक्शन के लिए नौ सौ इक्कीस, नौ हज़ार दो सौ बारह वैकेंसी है।
राइट। अब यहाँ पे देखिए आपका जो है जो महिला के लिए यहाँ पे 460 रखा गया है, जो कि विकलांग हैं या स्वतंत्रता सेनानी से के डिपेंडेंट हैं, तो उनके लिए जो है यहाँ पे वैकेंसी का बाइफर्केशन किया गया। मेन है आपका यहाँ पे एजुकेशन क्वालिफिकेशन, राइट। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले आप टेंथ पास किए हों, उसके बाद इंटर हो आपका, टेंथ ट्वेल्थ ट्वेल्थ के बाद जो है एएनएम का कोर्स होता है, राइट। यहाँ पे देखिए छः महीना का या दो साल का, दोनों में से कोई भी जो है नर्सेस एंड मिडवाइजर, राइट, दो वर्ष का जो है सहायक असिस्टेंट नर्सेस एंड मिडवाइजर का कोर्स होता है एएनएम का, वो किया हो या छः महीने का या दो दो साल का, किसी एक का आपने किया है तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। उसके अलावा फर्स्ट प्रेफरेंस फर्स्ट प्रेफरेंस उनको दिया जाएगा जो कि दो वर्ष की अवधि तक सेवा में रहे हैं या राष्ट्र ग्रेड बी ग्रेड का आपके पास सर्टिफिकेट है, राइट। दो साल का जो है आपका यहाँ प्रा, प्रादेशिक सेवा।